नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Ayush में। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास iphone या फिर ipad या फिर apple का कोई भी प्रोडक्ट है, आप उसमें से 2023 में apple id को रिमूव करना चाहते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि आप अगर मोबाइल सेल करना चाहते हैं या फिर आप मोबाइल को किसी दूसरे को देना चाहते हैं तो आप अपने apple id को रिमूव करते हैं, या फिर आपने अपना apple id किसी अन्य के मोबाइल में लॉगिन किया है तो उसको आप सिक्योरली कैसे अपने वहाँ से रिमूव कर दे कि उसको फिर वो डेटा ना ले पाए। तो सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स में आ जाना। दोस्तों मैं वीडियो की स्टार्ट करने से पहले बता दूँ, आप हमारे चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपके पास iphone है तो बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, iphone से रिलेटेड वीडियो आपको यहाँ मिलती रहेंगी। तो सबसे पहले आपको सेटिंग्स में आना है और आपको जो apple id होता है उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। फिर आपको दोस्तों नीचे स्क्रॉल करना है तो आपको यहाँ पे साइन आउट का ऑप्शन दिखेगा, नीचे सबसे नीचे आप देख सकते हैं। और आपको जो apple id login होगा वो यहाँ पे दिख जाएगा कि कहाँ कहाँ लॉगिन अभी। तो फिलहाल मेरा iphone 13 लॉगिन है। फिर हमको यहाँ पे साइन आउट वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए Password, यहाँ पे Password मांगा जा रहा है, मतलब अपने आपके apple id का। अगर आपके पास apple id का Password नहीं है तो आप फॉरगेट Password पे क्लिक कर लीजिएगा। अगर आपको ये पूरा वीडियो देखना है कि apple id का Password फॉरगेट कैसे करते हैं तो इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वो वीडियो देख लीजिएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पे Password लिख के ऊपर टर्न ऑफ पे क्लिक करिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे अपना Password टाइप करते हैं। Password लिखने के बाद हमको यहाँ पे टर्न ऑफ का ऊपर दिखेगा तो हमको टर्न ऑफ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये सिंपल स्टेप है, बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं। तो यहाँ पे आपको सिर्फ दो स्टेप तीन स्टेप करनी है। अगर आपको Password भूल गए हैं तो उसके बाद देखिए आपको जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे देखिए डेटा लेने के मतलब कॉपी करने के लिए बोल रहा है। अगर आप चाहते हैं तो कैलेंडर सारी चीज़ों का डाटा आप कॉपी कर लीजिएगा। मान लीजिए आप कभी किसी अन्य iphone में लॉगिन करेंगे तो आपका पूरा का पूरा डेटा रिकवर रहेगा। फिर हमें यहाँ पे साइन आउट पे सिंपली, सिंपली क्लिक कर देना है। बाकी ये सारा का सारा डेटा कॉपी कर लेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको कुछ भी अगर दिक्कत होती है तो आप यहाँ पे हमें एक नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सारा चीज़ मेरा यहाँ पे हो चुका है और यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है sign in to your iPhone। तो उसके बाद आप जाके iphone में मतलब एक तरह से ये मेरा नेट का प्रॉब्लम इसलिए ऐसा आ रहा था, तो इसको आप इसके बाद फॉर्मेट करके Password पूरा रीसेट होने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं apple id मेरा हट चुका है। उसके बाद आप फॉर्मेट कर दीजिएगा और मोबाइल आप किसी को भी सेल कर दीजिएगा। अगर आपको अपने मोबाइल को फॉर्मेट या रीसेट करना जानना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर वीडियो देख लीजिएगा। दोस्तों इस तरीके से आप अपने iphone में 2023 के अंदर इस तरीके से आप अपना apple id को साइन आउट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल में पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपके पास iphone है तो बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा iphone से रिलेटेड वीडियो के। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।